जब वो इमेजेस कैप्चर होंगे उसके बाद में एआई जो है एनालाइज करेगा, प्रॉब्लम्स करते हैं उन्हें सजा होगी। चलिए दोस्तों चालू करते हैं आज की भी ऑटो न्यूज है नंबर 108। और जैसे देख रहे हो दोस्तों आउटडोर्स आए हुए हैं। जी हाँ, अलग अलग बैकग्राउंड, अलग अलग सिचुएशंस, अलग अलग वेदर में आपको टेक न्यूज़ नहीं ऑटो न्यूज़ देने में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, इसलिए आते हैं। वैसे दोस्तों आपको ये आउटडोर्स दिखता है, लेकिन इसके लिए हमें कम से कम पाँच छः घंटे जो है बिताने पड़ते हैं। अरे कौन सी जगह पे जाना है, कहाँ पे अच्छे दिखेगा। वैसे ही कुछ है, यहाँ बड़ी सी लेक है, लेकिन ऑटो ऑटो न्यूज़ के बारे में, ऑटो खबरें के बारे में बात करते हैं। दोस्तों गवर्नमेंट ने, इनफैक्ट Transport Minister जो है उन्होंने कहा है कि हम एआई इस्तेमाल करने वाले हैं, artificial intelligence safety, road discipline वगैरह बढ़ाने के लिए। मतलब लोग लेन कट करते हैं, ओवर स्पीडिंग वगैरह करते हैं, वो वो एआई से चेंज करने वाले हैं, उसके ऊपर कंट्रोल लाने वाले हैं। और उसका मतलब ये भी हो गया दोस्तों कि बहुत सारे जगह पे आपको कैमरास दिखेंगे रोड के ऊपर, क्योंकि जब वो इमेजेस कैप्चर होंगे उसके बाद में एआई जो है एनालाइज करेगा और जो जी हाँ प्रॉब्लम्स करते हैं उन्हें सजा होगी। ऑलराइट, बड़ी खबर इलेक्ट्रिक वर्ल्ड, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की दुनिया से दोस्तों। Bounce Infinity E1 जो है ये एक इलेक्ट्रिक स्कूटर है, uh, ये अनवील हो गई है। इसकी जो प्राइस है दोस्तों, यस it is sixty nine thousand. जी हाँ, लेकिन बैटरी के साथ। अगर विदाउट बैटरी आप लोगे, यस आप ये स्कूटर विदाउट बैटरी ले पाओगे, क्योंकि इसमें Swappable Battery टेक्नोलॉजी है। It is going to cost you forty five thousand. In fact कुछ कुछ स्टेट्स में तो दोस्तों चालीस हजार के नीचे इसकी प्राइस होने वाली है। इमेजिन that. उतना ही नहीं, आप कहोगे कि भाई मैंने सिर्फ स्कूटर ले ली, उसमें बैटरी नहीं चलेगी कैसी, कोई प्रॉब्लम नहीं। एक एक किलोमीटर पे ये जो बैटरीज होते हैं, बैटरी का इंफ्रास्ट्रक्चर होने वाला है या फिर बैटरी स्टेशन होने वाले हैं, वो वो कंपनी डालने वाली है। सो ऑलरेडी, एंड याद रखिए दोस्तों, ये जो एक दो किलोवाट का बैटरी है वो आपको 85 किलोमीटर की रेंज देती है। So first swappable battery scooter जो है इंडिया में लॉन्च हो रही है, and at a very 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 good price. Alright दोस्तों, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के बारे में बात करते हैं तो टेस्ला के बारे में कैसे नहीं बात करेंगे। जी हाँ, टेस्ला के बारे में बात करते हैं। उनका जो 150 किलोवाट का सुपर चार्जर है वो स्पॉट हुआ है। वैसे अभी तक पिछले दो तीन सालों में दोस्तों उनकी जो मॉडल वाई है, मॉडल एस है, ये दो तीन मॉडल्स हैं वो भी अपने इंडियन रोड्स पे दिखे हुए हैं क्योंकि टेस्टिंग चल रही है। But I tell you what, मैं आपको बताने नहीं वाला हूँ कब लॉन्च होने वाली है, क्योंकि मुझे तो लगा था दो ढाई साल पहले लॉन्च होगी। मुझे नहीं लगता है अगले दो ढाई साल में एक्चुअली कमर्शियली अवेलेबल होगी टेस्ला। बट यस, धीरे धीरे बढ़ रहे हैं, very very slowly at snail's pace. वैसे ऑटो न्यूज़ अच्छी लगती है, लाइक करना मत भूलिए दोस्तों, ये सभी कुछ आपके लिए करते हैं। लेकिन दोस्तों एक गाड़ी जिसके लिए मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूं, and that is Komaki Ranger. ये इंडिया की पहली क्रूजर मोटरसाइकिल होने वाली है जो एक इलेक्ट्रिक व्हीकल है। I am very excited. और कहा जा रहा है दोस्तों ये क्रूजर है तो रेंज अच्छी होनी चाहिए, 250 किलोमीटर की इसकी रेंज होने वाली है। So January is not very far, अगले महीने ही पता चल जाएगा कितनी प्राइस होगी। I just hope कि ज़्यादा इसकी प्राइस नहीं होनी चाहिए। अगर अच्छे प्राइस पे लॉन्च होता है तो ये कोमाकी रेंजर जो है दोस्तों बहुत ज़्यादा लोग खरीदने वाले हैं, शायद इंक्लूडिंग मी।
एंड जब हमने ऑटो न्यूज़ कुछ आठ नौ महीने पहले चालू की थी, एक चीज मैंने बताई थी आपको, 2021 is going to be a pivotal year in electric vehicles. और टाटा मोटर्स के आप सेल्स नंबर्स देखोगे तो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के, तो आपको पता चलेगा what I was saying was right. 324% से दोस्तों इंक्रीज हो गई है टोटल उनका जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का सेल है। कुछ 1741 यूनिट्स उन्होंने बेचे हैं only in November. Imagine that, that is three times more. Wow, beautiful. मतलब ये ये जो है चीज़ है ना दोस्तों, ये और भी ज़्यादा बढ़ने वाली है। अगले साल दिसंबर में मैं जब आपको ऑटो न्यूज़ दूंगा तो शायद कहूँगा कि 600% से बढ़ने वाली है। So yeah that is what the future is, electric vehicles. लेकिन दोस्तों कभी-कभी मारुति के बारे में मुझे कुछ समझ में नहीं आता है। पहले भी मैंने ये बताया हुआ है आपको, मारुति जो है ना इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में फो, फोकस नहीं कर रहा है। इनफैक्ट अब तो मारुति का ये कहना है कि वो पांच नई एसयूवीज लेके आने वाले हैं। एक तो क्रेटा के कंपटीशन में दो सब कॉम्पैक्ट एसयूवी, एक वो लेके आने वाले हैं प्रीमियम सेवन सीटर एसयूवी भी लेके आने वाले हैं। So they are and these are not going to be electric, these are all going to be IC engine based SUVs. So yes, Maruti सोच भी नहीं रही है इलेक्ट्रिक के बारे में। वाई मारुति? कीजिए कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए और आपके कंपनी के फ्यूचर के लिए। ऑलराइट, KTM के बारे में बात करते हैं। KTM मोटरसाइकिल्स नॉर्मल इलेक्ट्रिक नहीं दोस्तों, uh, उनकी आरसी सीरीज जो है वो ऑलरेडी लॉन्च हो गई थी, uh, उनके उसके बारे में हमने वीडियो भी किया हुआ है, नहीं देखा है तो ज़रूर जाके देखिएगा। बट उनकी अब एडवेंचर सीरीज जो है दोस्तों ये ग्लोबली लॉन्च हो गई है और इंडिया में बहुत ही जल्दी ये लॉन्च होने वाली है। सो येस, KTM, ये ऊपर नीचे हो रहा है, मैं शायद गिर जाऊं पत्थर वगैरह क्योंकि इतने सारे। एनीवेज, KTM की एडवेंचर सीरीज आ रही है इंडिया में बहुत जल्दी। चलिए वक्त होता है ऑटो फैक्ट का। सन भी नीचे जा रहा है, हमारा ऑटो फैक्ट भी आ गया है। ये जो Land Rover Defender है ना, उसके डोर्स में और जो साइड के मिरर्स हैं उनमें अल्ट्रासोनिक सेंसर आता है। क्यों पता है? वाटर का डेप्थ जानने के लिए। Yes, they these are off roading vehicles, नदी में से एंड नालों में से जाता है तो डेप्थ जो होता है पानी का वो बताता है। पता था आपको ये? चलिए दोस्तों, आज की हमारी ऑटो न्यूज नंबर 108 में इतना ही। अगर अच्छी लगी लाइक जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब नहीं वो कर दिया, शेयरिंग करना आपके हाथ में, रिमाइंड करना मेरे हाथ में। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो तक keep tracking and drive safe.